देखिए English में एक वर्ड है आपका Zenith, स्पेलिंग देख लीजिए Z E N I T H, Zenith. तो इस वीडियो में Zenith का English और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है जानेंगे। सेंटेंसेस में भी इस वर्ड को यूज़ करके अच्छी तरह से समझेंगे। देखिए Zenith बोलते हैं, पहले English में समझते हैं कि the time of someone और समथिंग्स ग्रेटेस्ट सक्सेस, मतलब जब किसी पर्सन का या किसी चीज़ का वक्त पूरा हो जाता है और वो अपने उच्च स्थान पर पहुंच जाता है, शीर्ष बिंदु पर पहुंच जाता है, उसको हम Zenith बोलते हैं। या फिर आप उसको भी बोलते हैं जहां पर के सूरज या चांद जो है अपने हाईएस्ट पीक पर होता है और जो जस्ट आपके ऊपर होता है उसको हम Zenith बोलते हैं, मतलब बुलंदी पर, तो उसको हम Zenith बोलते हैं। हिंदी अर्थ होता है शीर्ष बिंदु, चरम बिंदु, आकाश चोटी, आखिरी हिस्सा, मतलब सबसे ऊपर का आखिरी हिस्सा या चरम सीमा। Synonyms आते हैं इसके climax, peak, high point, height, top, apex and etc, मतलब और भी इसके Synonyms हो सकते हैं। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं। जैसे बोलेंगे his career is now at its Zenith, मतलब उनका कैरियर अब अपने चरम पर है, मतलब जो उन्होंने हासिल करना चाहा उसने हासिल कर लिया है, बुलंदी पर है। इसी तरह से दूसरा एग्जाम्पल हो जाएगा इसी से संबंधित कि the sun rises, मतलब सूरज उगता है, रीचेज इट्स Zenith, मतलब अपने चरम बिंदु पर पहुंचता है, and sets in the west, और पश्चिम में डूब जाता है। ठीक है, तो उम्मीद है आपने Zenith शब्द को हिंदी और English में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.